Hello everyone, welcome to objective Adda. Objective Adda पे आपका स्वागत है। हम वही क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं जो कि पीछे के एग्जामों में आए हुए हैं और एग्जामिनर यही करता है, यही क्वेश्चन वापस रिपीट कर देता है और इन्हें हम नहीं देख पाते हैं, जिसके कारण इन्हें हम नहीं अटेम्प्ट कर पाते हैं। देखिए, टाइम को ना वेस्ट करते हुए चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन पर। दुर्गेश नंदिनी पुस्तक के लेखक कौन है? Right answer option number B, Bankim Chandra Chattopadhyay, जो कि दुर्गेश नंदिनी पुस्तक के लेखक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन को पर, बर्मा समाज की स्थापना राजा राममोहन राय ने 1828 में कहां पर की थी? Right answer option number D, Calcutta में। तो यहाँ पर देखिए, बर्मा समाज की स्थापना किसने की? तो आप याद रखें राजा राममोहन राय ने। और कब की? 1828 में की। और कहाँ पर की? कलकत्ता में की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन को पर, 2021 में किस राज्य में विधानसभा चुनाव नहीं हुए? राइट आंसर ऑप्शन नंबर है मणिपुर में 2021 में नहीं हुए और मणिपुर में हुए 2017 में। और यहाँ पर जो सरकार बनी थी उस टाइम एन बीरेन सिंह की, तो सीएम मणिपुर के हैं अभी एन बीरेन सिंह। अब देखिए यहाँ पर जो तीन ऑप्शन है, इनके जो चुनाव है 2021 में हुए, तो इनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं आसाम में, और आसाम में 2021 में चुनाव हुए और यहाँ पर जो सीएम बने हेमंता बिस्वा शर्मा। और यहाँ पर जो गठबंधन की सरकार बनी जिसमें बीजेपी, असम गना परिषद और यूनाइटेड पीपुल्स पार्टी लिबरल, इन तीनों की मिलाकर सरकार बनी। तो यहाँ पर जो सीएम बने हेमंता बिस्वा शर्मा। अब हम अगले स्टेट के बारे में बात कर लेते हैं। केरल में भी 2021 में ही चुनाव हुए और यहाँ पर सीएम बने पिनराई विजयन और इनकी जो पार्टी है लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट। तो देखिए फ्रेंड्स, जो सीएम बने और उनकी जो पार्टी है ये भी इम्पोर्टेंट है, तो इसे भी आप ज़रूर याद रखें। जो पिनराई विजयन है इनकी पार्टी क्या है, तो आप याद रखें लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट। अगला जो स्टेट है वो है पुदुचेरी। पुदुचेरी में भी 2021 में चुनाव हुए और यहाँ पर जो सीएम बने एन रंगास्वामी और यहाँ पर गठबंधन की सरकार बनी, आ, जिसमें ऑल इंडिया एनआर कांग्रेस और बीजेपी की, इन दोनों की मिलाकर सरकार बनी और यहाँ के जो सीएम बने एन रंगास्वामी। अगला जो स्टेट है वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु में भी 2021 में ही चुनाव हुए और यहाँ पर सीएम बने एम के स्टालिन और इनकी जो पार्टी है द्रविड़ मुनेत्र कज़गम, आप जरूर याद रखें इनके पार्टी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगला स्टेट है वेस्ट बंगाल। तो वेस्ट बंगाल में भी 2021 में चुनाव हुए और यहाँ पर जो सीएम बनी वो बनी ममता बनर्जी और इनकी जो पार्टी है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो आप याद रखें जो प्लासी का युद्ध हुआ तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। अब हम बात कर लेते हैं किन किन के बीच में हुआ। तो आप याद रखें एक तरफ थी ईस्ट इंडिया कंपनी जिसकी तरफ नेतृत्व कर रहे थे रॉबर्ट क्लाइव, और एक तरफ थे बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला। तो यहाँ पर देखिए सिराजुद्दौला की हार हुई और यह हार हुई यहाँ पर जो मीर जाफर है इन्होंने इनके साथ विश्वासघात किया और 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को यहाँ पर सिराजुद्दौला ये युद्ध हार गए। तो यहाँ पर देखिए जो हमारे जो राजा महाराजा हैं उनका हारने का कहीं पर भी देख लो बहुत ही ज़्यादा ये विश्वासघात वाला कारण रहा है। तो यहाँ पर मीर जाफर ने यहाँ पर इनके साथ विश्वासघात किया और जिसके कारण सिराजुद्दौला को यहाँ पर हार मिली। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, फिक्की की स्थापना कब हुई थी? तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फिक्की। तो आप याद रखें जो फिक्की है इसकी स्थापना हुई 1927 में। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं फिक्की के बारे में। तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है federation of Indian chambers of commercial and industry, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसके जो अध्यक्ष है उदय शंकर और जनरल सेक्रेटरी है वो है दिलीप चेनोय। देखिए हम यहाँ पर जो फिक्की की तो बात कर ही रहे हैं, यहाँ से तो क्वेश्चन बनते ही हैं। तो इसके साथ आप याद रखें हम नाबार्ड की भी यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। नाबार्ड एक प्रकार की बैंक है जिसकी फुल फॉर्म होती है national bank for agriculture and rural development. और जो इसकी स्थापना हुई, नाबार्ड की स्थापना हुई 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में और इसके जो चेयरमैन है जी आर चिंतालू. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नाबार्ड और फिक्की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, दीपिका पल्लिकल कार्तिक और जोशना चिनप्पा किस खेल से संबंधित है? तो आप याद रखें जो दीपिका पल्लिकल कार्तिक और जोशना चिनप्पा ये स्क्वैश से संबंधित है। और जो दीपिका पल्लिकल कार्तिक है ये तमिलनाडु से, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, कालीघाट पेंटिंग, कालीघाट चित्रकला कहाँ की प्रचलित है? तो आप याद रखें ये कोलकाता की प्रचलित है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे कब मनाया जाता है? तो आप याद रखें सात जून को वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे के बारे में। तो इसे मनाना शुरू किया 20 दिसंबर 2018 से और संयुक्त राष्ट्र महासभा ने विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की और 2021 में इसकी जो थीम है safe food today for a healthy tomorrow.
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, चंद्रयान वन के लॉन्च के समय इसरो के चेयरमैन कौन थे? तो आप याद रखें चंद्रयान वन के लॉन्च के समय चेयरमैन थे जी माधवन नारायण। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम सभी को ऐसे याद रहता है कि चंद्रयान टू के समय के सिवान है, ये तो सभी को याद है, लेकिन ये लगभग याद नहीं है और ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। तो आप याद रखें चंद्रयान वन कब लॉन्च किया गया, तो आप याद रखें 2008 में, और चंद्रयान टू उसे लॉन्च किया गया 2019 में। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। यहाँ पर इसरो की बात हो रही है तो हम इसरो के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हाँ, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, इसकी स्थापना 15 अगस्त 1969 में हुई और इसका मुख्यालय है बेंगलोर में। इसके संस्थापक थे विक्रम साराभाई और अभी जो अध्यक्ष है के सिवान। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट के सिवान। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिल्का झील किस पक्षी हेतु प्रसिद्ध है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर है राजहंस, फ्लेमिंगो के लिए प्रसिद्ध है। और 1981 में चिल्का झील को रामसर साइट आर्द्र भूमि के रूप में चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, बड़े भौगोलिक क्षेत्र में फैला हुआ नेटवर्क कौन सा है? Right answer option number B WAN, wide area network. और आप याद रखिए एक होता है मैन मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क और एक होता है LAN, local area network. Next question आपकी स्क्रीन के ऊपर, पादप कोशिका की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? Right answer option number D cellulose की बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्किन और बालों का कलर किस वर्ण के कारण होता है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर है मेलेनिन वर्ण के कारण स्किन और बालों का कलर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जनक किसे माना जाता है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर है लॉर्ड मैकाले को। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? Right answer option number C Narasimha Dev प्रथम ने बनवाया था। अब हम बात कर लेते हैं कोणार्क मंदिर के बारे में। तो ये कहाँ पर है? तो आप याद रखिए पूरी उड़ीसा में, और ये मंदिर सूर्य देव को समर्पित है। मंदिर को कलिंगा आर्किटेक्चर स्टाइल में 1250 ईस्वी में बनवाया और उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर स्थल के रूप में मान्यता दी। कब दी? उन्नीस सौ चौरासी में। और किस स्टाइल में? तो आप याद रखिए कलिंगा आर्किटेक्चर में, और ये सूर्य देव को समर्पित है और पूरी उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, सेल का स्टील प्लांट जो छत्तीसगढ़ में वो कहाँ पर है? तो आप याद रखिए जो सेल है steel authority of India limited, इसका जो स्टील प्लांट है ये जो छत्तीसगढ़ में ये है, आप याद रखिए भिलाई में। अब हम बात कर लेते हैं सेल के बारे में। तो आप याद रखिए steel authority of India limited, इसका जो कार्य है वो है लोहा और इस्पात के सामान तैयार करना। इसकी स्थापना हुई 19 जनवरी 1954 में और इसका जो मुख्यालय है वो है नई दिल्ली में, और इसके जो अध्यक्ष है सोमा मंडल।
अब हम बात कर लेते हैं steel authority of India limited के अंडर जो प्लांट कार्य करते हैं। तो सबसे पहला भिलाई स्टील प्लांट जो कि छत्तीसगढ़ में और इसको स्थापित किया गया 1959 में और रूस के सहयोग से। अगला जो प्लांट है बोकारो, जो कि झारखंड में और इसे 1966 में इसे स्थापित किया गया और रूस के सहयोग से इसे लगाया गया और ये तीसरी पंचवर्षीय योजना के अंडर इसे लगाया गया। अब हम बात कर लेते हैं अगला प्लांट है वो है राउरकेला, वो उड़ीसा में है और इसको स्थापित किया गया 1955 में और द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत जर्मनी के सहयोग से इसे स्थापित किया गया। अब हम बात कर लेते हैं अगला है दुर्गापुर, जो कि पश्चिम बंगाल में इसे ब्रिटेन के सहयोग से इसे स्थापित किया गया। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, हेमिस नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? तो आप याद रखें जो हेमिस नेशनल पार्क है यह लद्दाख में स्थित है और इसे जो स्थापित किया गया 1981 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, हरिजन सेवक संघ की स्थापना कब हुई थी? Right answer option number C 1932 में हरिजन सेवक संघ की स्थापना हुई। अब हम बात कर लेते हैं हरिजन सेवक संघ के बारे में। तो इसकी स्थापना 30 अक्टूबर 1932 में हुई। इसके संस्थापक महात्मा गांधी और इस जो संगठन है इसका पहले नाम था अस्पृश्यता निवारण संघ और इसका जो नाम चेंज हुआ आप याद रखें 13 सितंबर 1933 में और नाम चेंज करके इसका कर दिया गया हरिजन सेवक संघ। और इसके जो प्रथम अध्यक्ष थे वो थे घनश्याम दास बिरला, जो कि एक उद्योगपति थे। और इसके जो सचिव थे वो थे अमृतलाल बिट्टू दास ठक्कर और इसका जो मुख्यालय गांधी आश्रम दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, हॉर्नबिल उत्सव किस राज्य का प्रचलित है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप याद रखें हॉर्नबिल उत्सव ये नागालैंड का है। और इसी के साथ आप याद रख ले जो पक्के पागा हॉर्नबिल महोत्सव यह है अरुणाचल प्रदेश का। अगर आपको मिले कि हॉर्नबिल उत्सव कहाँ का है तो आप याद रखें नागालैंड का है। अगर यहाँ पर पूछ ले पक्के पागा हॉर्नबिल महोत्सव तो यह है अरुणाचल प्रदेश का। Next question, Neora valley national park कहाँ पर है? तो आप याद रखें न्यूरो वैली नेशनल पार्क यह पश्चिम बंगाल में और इसे 1986 में खोला गया। अगर ये फ्रेंड्स आपको क्लास अच्छी लगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर जरूर करें। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि इस प्रकार के लेक्चर से आप ना चूकें।